तो आज हमने दोस्तों angel one में प्रॉफिट करा लगभग नौ हज़ार रुपये का। यहाँ से अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ से आप देख सकते हो हमने एक बार फिर निफ्टी में भी ट्रेड करा था और वहाँ से एक अच्छा से प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर दिया। हालांकि अगर मैं उसको होल्ड रखता तो मुझे एक बड़ा प्रॉफिट हो सकता था। यहाँ पे मुझे लगभग बीस हज़ार के आसपास प्रॉफिट हो सकता था, उससे भी ज़्यादा हो सकता था, बट मैंने उसको एग्जिट इसलिए कर दिया, मैंने सोचा कि सत्रह हज़ार रुपये से हीरो जीरो करने से अच्छा ही कि सत्रह हज़ार रुपये के शेयर खरीद लूँगा बाद में, ठीक है। जब मेरे को मतलब मेरे को जब एक प्रॉफिट हो रहा है तो वो एग्जिट मतलब उसको बुक करो और उसके बाद दोस्तों मैंने एग्जिट कर दिया, क्योंकि मैं जो है अब इक्विटी में ज़्यादा शिफ्ट होने की कोशिश करता हूँ। ट्रेडिंग में करता हूँ, लेकिन ट्रेडिंग से जब प्रॉफिट अगर मेरे को हो रहा है तो मैं थोड़ा पैसा उसको इक्विटी में भी डालता हूँ। इक्विटी का मतलब क्या होता है, जैसे कि मैं अगर आपको दिखाऊँ अपना पोर्टफोलियो, तो ये मेरा पोर्टफोलियो दोस्तों angel one का है, फिलहाल छोटा सा ही है, इसमें दो शेयर हैं। और मैं अगर आपको यहाँ से Groww का दिखाना चाहूँ तो Groww का अपना पोर्टफोलियो दिखा रहा हूँ। यहाँ से कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, ये देख लीजिए, ये यहाँ पे लगभग चौदह हज़ार रुपये इन्वेस्ट है और वहाँ पे चार हज़ार, लगभग बीस हज़ार रुपये का पोर्टफोलियो छोटा सा है जो, जो कि बट ठीक है। इसको मैं इन फ्यूचर बड़ा भी कर सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं। बट मैं आपको ये ट्रेडिंग वाला इसलिए बता रहा हूँ कि मान लीजिए कि आप दोस्तों ट्रेडिंग आपने स्टार्ट कर दी, आप कर रहे हो, आप सोशल मीडिया पर वीडियो देख कर आ रहे हो कि इतना रिटर्न मिल जाता है, इतना रिटर्न, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। इससे पहले मैं आपको बताऊँ, अभी लगभग तीन दिन पहले मैंने एक ट्रेड में लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये का प्रॉफिट करा था एक दिन में, उससे पहले दस हज़ार का करा था। टोटल कितने हो गए, फोर्टी था नहीं अट्ठाईस और दस, थर्टी एट थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। और उसके नेक्स्ट डे ही दोस्तों थर्टी सिक्स के का लॉस कर लिया था, ठीक है। और लॉस वाली वीडियो मैं इसलिए नहीं बनाता हूँ कि मैं उसमें कुछ सिखाने की कोशिश करता हूँ तो लोग जल्दी से छोड़कर चले जाते हैं, ठीक है। अब देखो लॉस का तो ऐसा है दोस्तों कि कोई कितना भी एक्सपर्ट हो उसको कभी ना कभी तो लॉस हो ही सकता है। अब मैंने लाइफ में सिर्फ और सिर्फ सीखने के चक्कर में ही इतना ज़्यादा लॉस कर लिया कि आप पूछो ही मत, ठीक है। लेकिन अब मैं काफ़ी चीज़ें सीख चुका हूँ, उसके बावजूद भी ऐसा नहीं होता कि आप सीख जाते हो तो आप डेली पैसा कमा सकते हो या फिर मतलब एक ही दिन में आप बहुत सारा पैसा कमा लो, ऐसा नहीं है। रिस्क हमेशा आपके साथ चलता है। तो अगर आप लोग option trading कर रहे हो तो मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखो मैं थोड़ा सा Groww में बता देता हूँ, यहाँ पे थोड़ा ईजी होता है, इसको हम वाइट वाला कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो अगर आप option trading कर रहे हो और यहाँ देख रहे हो कि मार्केट हाई पे है, ठीक है, हाई पे एकदम ऑल टाइम हाई पे है। अब आप ऐसे में सी ले रहे हो, आपने कैरी फॉरवर्ड कर दिया, मान लीजिए आपने दस हज़ार रुपये लगाए, कैरी फॉरवर्ड कर दिया। अब किसी दिन मान लीजिए गैप डाउन बैंक निफ्टी एक परसेंट नीचे खुल जाता है, तो आपके दस हज़ार की देखोगे कि आप चार हज़ार बचे, या फिर अगर एक्सपायरी के टाइम पे हैं तो वो दो तीन हज़ार रुपये भी बच सकते हैं, ठीक है।
तो ये गलती आपको नहीं करना है। आपको हमेशा लेना कहाँ है, सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट लेवल पर लेना है। अभी मार्केट जो है सपोर्ट पर नहीं है, अभी मार्केट रेजिस्टेंस लेवल पे ऊपर रेजिस्टेंस भी नहीं है, यहाँ पर एक छोटा सा रेजिस्टेंस अभी कल के लिए काम करेगा। बट कुल मिला के बात यह है कि अगर आप पोजिशनली ट्रेड करते हो तो सबसे पहले सपोर्ट पे लेना है, कंसोलिडेशन होने के बाद जब ब्रेकआउट निकला है तब लेना है, उसको भी ट्वेंटी परसेंट या टेन परसेंट पैसे के साथ हेज करना है। मतलब कि पचास हज़ार रुपये से आपने ट्रेडिंग में कॉल ऑप्शन लिया है, अगर आप उसको दस पर एक लाख से मान लो कॉल ऑप्शन लिया है आपने, ठीक है, मान लीजिए कि आपने एक, मैं यहाँ पे लिख के बताता हूँ, एक लाख का आपने कॉल ऑप्शन लिया है, ये एक लाख हो गया, ठीक है, वन लाख। उसके बाद अगर आपका दस परसेंट पैसा जो है दस हज़ार रुपये से आप पुट भी होल्ड करोगे, एक लाख का कॉल ले रहा हो तो दस हज़ार से पुट को भी हेज कर लो, क्या पता है कि उसके भी उसमें भी थोड़े बहुत पैसे बन जाए, या फिर ट्वेंटी परसेंट कर सकते हो, अस्सी हज़ार का कॉल बीस हज़ार का पुट। तो ये कब करना है, जब मार्केट ऑलरेडी कंसोलिडेशन करने के बाद एक रेंज से निकले और ब्रेकआउट अगर मान लो कोई साइड ले रहा है और ब्रेकआउट फेल होता है और मार्केट तेज़ी से नीचे गिर जाता है चार पाँच परसेंट दो तीन दिन में, तो वो आपने जो बीस हज़ार रुपये लगा है उसमें भी वो उसके भी अच्छा रिटर्न मिल सकता है, ठीक है। तो वहाँ पे आप बुक करके फिर वेट कर सकते हो, वो पैसा जो आपने कॉल में होल्ड करा है हो सकता है उसकी भी कुछ वैल्यू आपको मिल जाए। तो कुल मिला के बात ये है दोस्तों कि आप लोग जो हैं, और मैं भी पहले क्या करता था, देखो मैं आपको बताऊँ, मैंने आज एक साइड में प्रॉफिट करा था, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा। आ, ये एक साइड है, ये जब नीचे से हाई ब्रेक करा था तब मैंने इसमें कॉल लिया था और मैंने इसको इधर ही निकल गया था, मैं इसमें इधर ही कहीं, क्योंकि मेरे को ये लग रहा था कि हो सकता है ये अचानक से तेज़ी से ना गिर जाए, इस डर से मैंने इसको मैं पहले ही निकल गया, नहीं तो मेरे को इसमें भी बहुत बड़ा प्रॉफिट हो जाता। उसके बाद ये यहाँ पे मैंने एक पुट भी बाय करा था, उसमें मैं दो या तीन हज़ार के लॉस में निकल गया था, क्योंकि मैंने ऑलरेडी प्रॉफिट इसमें कर लिया था, ठीक है। और उसके बाद ये साइडवेज हो गया। तो स्टॉक्स में क्या करते हो आप लोग, और पहले मैं क्या करता था, मान लीजिए कि ये यहाँ गया तो मैं यहाँ बाय करूँगा, ठीक है, और उसके बाद ये, ये स्टॉक तो बढ़ गया है, लेकिन मैं यहाँ बाय करूँगा तो वो वहीं से गिर जाता था, ठीक है। तो इस चक्कर में मुझे स्टॉक्स में भी कई बार लॉस हुआ। जैसे कि मैं अगर आपको एग्जांपल के लिए बताऊँ तो मुझे ऐसा लग रहा था कि यहाँ से जो भेल शेयर है ये अभी फ़िलहाल बढ़ेगा, तो मैंने इसमें दो तीन दिन से मैं इसमें कॉल ले रहा हूँ, पर इसमें मेरे को प्रॉफिट ही नहीं हो रहा, इस चक्कर में मैं एग्जिट कर गया। देखो मार्केट आपको कैसे ट्रैप करता है, ये भेल शेयर है, ये लगभग डिफेंस का ही शेयर है, मतलब पूरा ही डिफेंस का है, और ये एक बेल शेयर है, ठीक है। अब इसका परफॉर्मेंस देखो और उसका परफॉर्मेंस आप देखो, दोनों में डिफरेंस है। तो आप लोग सही शेयर में एंट्री करोगे तब प्रॉफिट होगा, ठीक है। अब देखो ये भेल शेयर क्या कर रहा है फिलहाल, अभी मैं एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ कि मिड कैप इंडेक्स आप देखो ऊपर रहता है, ठीक है, ऊपर रहता है, लेकिन हमारा जो शेयर है वो ऊपर मतलब खुलता भी फ्लैट ये कुछ करता ही नहीं है। तो ऐसे अगर आप कंसोलिडेशन में किसी शेयर में रहोगे तो बड़ा लॉस हो जाएगा, इसलिए जल्दी से निकलो। देखो मान लो आपने पचास हज़ार रुपये लगाए, ठीक है, किसी शेयर में आपको दो चार पाँच हज़ार रुपये का नुकसान हो जाता है, आपने स्टॉक्स में ऑप्शन बाय करा है, पाँच हज़ार, पचास हज़ार लगाया, तीन चार हज़ार का लॉस होता है, तो उस लॉस को देखते नहीं रहना, नहीं तो वो लॉस बड़ा हो जाएगा। उसमें से निकल के अगर आपको लगता है कि दूसरा स्टॉक आपके लिए ठीक है, वेस्ट है, तो आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। तो इस प्रकार से आप प्रॉफिट ही कर पाओगे और धीरे धीरे प्रॉफिट का पैसा यहाँ पर इक्विटी में डालो, क्योंकि इक्विटी में अच्छे स्टॉक में, ये तो मैं स्मॉल, मतलब मेरे पास देखो कई डीमेट अकाउंट है, तो एक में मैं स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट कर दूंगा, एक में मिड कैप में कर दूंगा, एक में लार्ज कैप में कर दूंगा। थर्टी पैसा, थर्टी परसेंट अपना पैसा लार्ज कैप में लगाऊंगा, सेवेंटी परसेंट पे मैं रिस्क लूँगा, क्योंकि सेवेंटी परसेंट पैसा जो मान लो जीरो भी हो जाता है आने वाले दस साल में, मैं बता रहा हूँ एग्जाम्पल के लिए, तो जो मेरा थर्टी परसेंट लार्ज कैप में लगा है वो दस साल में कम से कम आप मानो तीन गुना होगा, तीन या चार गुना होगा, तो वो पूरा पैसा मेरा वहाँ से रिकवर होके आएगा। अब ये जो थर्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट हम स्मॉल कैप और मिड कैप में लगाएंगे, ये जो पैसा हम लगाएंगे इसमें से मैं आपको बता रहा हूँ, आप ट्रेडिंग करते हो उस पर भी बताऊंगा, लेकिन जो सेवेंटी परसेंट पैसा है, मान लो सपोज करो कि मेरे पास एक करोड़ रुपए हैं, तीस लाख रुपए मैंने लार्ज कैप में इन्वेस्ट कर दिए और एक एक लाख रुपए मैंने मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनी में इन्वेस्ट कर दिए दस बीस साल के लिए। अब इसमें से अगर पाँच कंपनी ही पाँच हज़ार परसेंट का बीस साल में रिटर्न दे देती है तो पता है आपको क्या होगा, ये हो जाएंगे मेरे पाँच करोड़ रुपए, ठीक है, एक लाख रुपए, सॉरी गलत बोल दिया हूँ मैं, अगर कोई मेरी पांच कंपनी पचास पाँच हज़ार परसेंट का रिटर्न देंगी, मतलब पचास गुना, तो मेरे ये पांच कंपनी ढाई करोड़ रुपए लाकर मुझे देंगी। ये मैं बस एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, आप इसको अपने पास जो फंड हो उसके हिसाब से कैलकुलेट करके देख सकते हैं। लेकिन इसमें भी रिसर्च ये करना पड़ेगा कि इसमें स्मॉल कैप और लार्ज कैप कंपनी ले रहे हैं, बट पेनी स्टॉक नहीं होना चाहिए। देखो मैं आपको समझाता हूँ, जैसे कि कैंपस है, ठीक है, कैंपस एक छोटी कंपनी है, लेकिन कैंपस क्या है, जूते बनाती है, जूते बनाती है, काम कर रही है, इसका मतलब क्या है, ये पेनी स्टॉक नहीं है। दूसरा बता देता हूँ मैं आपको, जैसे कि यहाँ पर बता देता हूँ, मदरसन सुमी क्या काम करती है, वायरिंग वगैरह बनाती है, क्या ये पेनी स्टॉक हो गया, सिक्सटी एट रुपीज़ का शेयर है, नहीं हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप कर सकते हैं, पेनी स्टॉक की तरफ जाओगे नुकसान करके वापस आ जाओगे। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा ट्रेडिंग की। अगर इंट्राडे में कर रहे हो, इंट्राडे में कर रहे हो, मार्केट सपोर्ट पर है, सपोर्ट तो थोड़ा बहुत ऊपर जा रहा है, तो उसके ऊपर जा रहा है तो उसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के आप लोग यहाँ पे बाय कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको बताऊँ, यहाँ पे तो कोई रिवर्सल बना नहीं है, जैसे कि यहाँ है, मान लीजिए कि ये एक रेजिस्टेंस लेवल इंट्राडे में बना है, ठीक है, और मार्केट यहाँ आ गया है। अब मैं आपको थोड़ा सा चार्ट पे समझाऊंगा तो आप बेटर समझ जाओगे, जैसे कि मैं पुट पे समझाऊंगा क्योंकि मार्केट गिरा है इसलिए मैं पुट पर ही समझा पाऊंगा आपको, ठीक है। देखो ये मार्केट में, ये मान लो पुट में आपका इस जो स्टॉक का प्राइस है वहाँ पे एक सपोर्ट बना है, तो एसएल कहाँ लगाओगे? मान लो कि आप यहाँ पे एंट्री कर रहे हो तो एसएल सिंपली यहाँ का लगा के इंटरडे में ट्रेड हो जाता है। दो सौ या दो रुपये पे बाय करा है, स्टॉप लॉस वन फिफ्टी का लगेगा, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट का लॉस हो सकता है उस ट्रेड में। तो इस प्रकार से इंट्राडे में फिर थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है, पोजिशनल में, में भी रिस्क रहता है। कभी मार्केट साइड वेज ही चली गई तो जहाँ से आपने बाय करा, मान लो ब्रेकआउट के बाद साइड वेज चली गई तो भी नुकसान हो सकता है। तो रिस्क तो भैया कुल मिला के बात यह है कि है ही है। बस ये है कि ट्रेडिंग में आप अगर पैसे कमा रहे हो तो थोड़ा थोड़ा इक्विटी में डालते रहो, उससे अच्छा रहता है, ठीक है। और जब भी कॉल बाय करो तो सपोर्ट पे और पुट बाय करो तो रेजिस्टेंस लेवल पे। लेकिन मैं हमेशा आ, मतलब मार्केट बढ़ने पर ही पैसे लगाता हूँ, गिरने पे मुझे ये नहीं पता रहता ना कि मार्केट गिरेगी कहाँ से। जैसे कि यहाँ मैं अगर आपको बताऊँ तो ये देखो एक रेजिस्टेंस लेवल, लेकिन उसके बाद ब्रेकआउट देखे मार्केट ऊपर गई। अभी मार्केट फिलहाल साइड मतलब ज़्यादा कुछ कर नहीं रही है, ठीक है। अभी यहाँ पे जो है देखो क्या करती है मार्केट, बहुत तेज़ रहती है, गिरी अचानक से जाएगी धीरे धीरे धीरे। तो पुट में बस एक फ़ायदा ये रहता है, अगर आप सही होगा ना तो आपको दो चार पाँच दिन में पैसा बन जाता है, ठीक है, अगर आप पोजिशनली करते हो। और कॉल में ये रहता है कि वो थोड़ा सा लंबे समय लग जाता है। तो अभी मार्केट देखते हैं क्या करती है, उसके बाद देखते हैं कि क्या करना है अपने को, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।